वर्ल्ड कप 2023 इंडिया वर्सस पाकिस्तान में कौन होगा गेम चेंजर? इंग्लैंड के विश्व चैंपियन कप्तान ने जाने किसे चुना भारत और पाकिस्तान के बीच नरेंद्र मोधी स्टेडियम में वर्ल्ड कप 2023 का ग्यारवा मैच खेला जाएगा दोनों ही टीमें इस समय शांदार फॉर्म में हैं और टूर्नामेंट में अपने दोनों मुकाबले जीत कर आज खेलने पहुँची हैं इंग्लैंड के विश्व कप चैंपियन कप्तान इयोन मोर्गन ने गेम चेंजर के रूप में अपनी पसंद का खुलासा किया है जानिये मोर्गन के मुताबिक भारत पाकिस्तान मुकाबले में गेम चेंजर साबित होंगे इस साल वर्ल्ड कप में बुमराह ने शांदार प्रदर्शन किया है उन्होंने नतीजों से उपर प्रक्रिया को प्राथमिकता दी है इस सोच के कारण बुमराह ने काफी प्रभावशाली प्रदर्शन किया है दाएं हाथ के तेज गेंदबाज ने वर्ल्ड कप 2023 में दो मैचों में 6 विकेट लिये हैं वो टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज है बुमराह 3.7 का टूर्नामेंट में अब तक तेज गेंदबाजों में सबसे बहतर एकोनोमी है इयोन मोर्गन ने क्या कहा मुझे लगता है कि भारतिय गेंदबाजी इस समय ज्यादा मजबूत और फॉर्म में है जस्प्रीद बुमराह की सही समय पर वापसी हुई यह चार या पांच महीने पहले की बात है जब वो डबलिन में खेल रहे थे वो आए और अपनी एक आँख वर्ल्ड कप पर जमाए बैठे थे जस्प्रीद बुमराह की जेंजर है अफगानिस्तान के खिलाफ चार विकेट लिए बल्ले बाजों पर दबाव बनाया अलग-अलग समय पर विकेट लिए मेरे खयाल से भारत पाक मैच में वो गेम चेंजर साबित होंगे भारत की गेंदबाजी मुझे पाकिस्तान से थोड़ी बहतर नजर आ रही है जडेजा, कुल्दीप और ठाकुर के रहने से भारतिय गेंदबाजी का संतुलन बना हुआ है हार्दिक पांडिया भी इस समय अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं